Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है बच्चों उसमें हम डस्कस करेंगे वरक्षीट नमबो 14, 4 क्लास 8 सामजिक विज्यान की पैरे बच्चों ये वरक्षीट है जो आपके लिए 8 सप्टेंबर 2021 के लिए शेडिूल की गई है तिके पार्ट 8 है ये आपका हाशिया करन से निपटना उसी को हम जारी रखते हुए आगे मौलिक अधिकारों के उप्योग के बारे में इस वरक्षीट में पढ़ने वाले हैं सो वक्षी शूकरने से पहले बेटा प्ली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को प्रिस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए सो क्या दिया गया है देखे हमने पिछली वक्षीट में पढ़ा कि हाशिया करन क्या है और किस तरह से हाशया करन को बढ़ावा मिलता है और कैसे हम हाशया करन को जो है अपने लेवल पर कम जो है वो कर सकती है अब हम पड़ेंगे मौलिक अधिकार उनका उप्योग हम कैसे कर सकती है सविधान में ऐसे कई सिद्धान सुत्रबद किये गई है जो हमारे समाज राज्य व्यवस्था को लोक्तांत्रिक बनाते हैं यानि कई ऐसे सिद्धान जो है वो है जो कि हमारे जो सविधान है उसमें सुत्रबद किये गई है जो हमारा समाज है हमारी जो राज्य की व्यवस्था है उसको लोकतन त्रिक बनाते हैं इन सिद्दान्तों को हम क्या कहते हैं इन सिद्दान्तों को मौलिक अधिकारों के जरिये परिभाशित किया गया है यह हमारे सवीधान का एक महतपूर्ण हिस्सा है यह अधिकार सभी भारतियों को समान रूप से उपलब्द होते हैं जहां तक हाशियाई तबकों की बात है उन्होंने इन अधिकारों को दो तरह इस्तेमाल किया है ठीक है तो जो भी भारतिये हैं उनको यह मौलिक अधिकार पर जोर देकर उन्होंने सरकार को अपने साथ अन्याई पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया है। यानि जहां पर भी लगता है कि जो हाशियाई लोग है उनको जो है नजर अंदाज किया जा रहा है तो उन्होंने इन मौलिक अदिकारों का प्रियोग जो है अपनी गरिमा के लिए किया है नेक्स देखिए सविधान के अनुछेद 17 के अनुसार तो सविधान का अनुछेद 17 क्या कहता है ये अनुछेद जो है असप्रशिता या छुवा चात का उन्मुलन जो अनुछेद है इसके अनुसार किया जा चुका है इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि अब कोई भी वेक् तो जो हमारा अनुछेद सत्र है उसके अनुसार इन सभी चीजों पर रोक लगा दी गई है आब इनके बच्चे जो है वो कहीं पर भी जाकर पढ़ सकते हैं मंदिरों में जाने में कोई रोक टोक नहीं है इसका मतलब यह भी है कि छुआ छात जो है वो गलत है और लौकतांतरिक सरकार इस तरह के आचरन को बरदाश्ट नहीं करेगी अब एसपरशिता एक दंडनी है अपराध है ठीके सविधान का अनुछेद पंद्रे इसमें क्या कहा गया है कि भारत किसी भी नागरीक के साथ धर्म, नसल, चाती, लिंग्या, जर्मस्थान के आधार पर भेदवाव नहीं किया जाएगा समानता के अधिकार का हनवनोने पर अनुशुति जाती स्प्रावधान का सहारा लेते हैं तो अनुछेद पंद्रे जो है ये भी इसलिए जरूरी हो जाता है कि हमारे यहाँ पर बहुत धर्मों के लोग रहते हैं ठीक है, बहुत चाकियों के लोग रहते हैं तो इसके आधार पर भी किसी के साथ कोई भेदवाव नहीं किया जाएगा इसी थरे आलप संख्यक समुदायों ने भी सवीधान में दिये गए मौलिक अधिकारों का सहारा लिया है उन्होंने धर्म और सांस्कृतिक वसक्षनिक अधिकारों की सोतंतरता की अधिकार पर भी क्या दिया है जो और दिया है जहां तक संस्कृतिक एम सेक्षिनिक अधिकारों का प्रश्ण है मुसल्मान और पार्सी आदी संस्कृतिक धार्मिक समुहों को अपनी संस्कृतिकी सुरक्षा का अधिकार जो है मिला हुआ है तो जो धर्म और सांस्कृतिक वसेक्षिनिक अधिकारों की सोतंतरता का अधिकार है इस मौलिक अधिकार के चलते जो अलग-अलग धर्मों के लोग हैं वो अपनी भाशा, वो अपनी संस्कृतिकी सुरक्षा उनको करने का पूरा-पूरा अधिकार है इस तरह विभिन प्रकार के सांस्कृतिक अधिकारों को की विवस्था करके सविधान ने ऐसे समुहों को सांस्कृतिक न्याय देने का प्रयास किया है तो इस तरह का जो ये अधिकार है मौले का दिकार जिसके चलते लोग अपनी संस्कृति को बचाए रखने में कामियाब हुए हैं तो ऐसे जो समुह हैं उनको इस तरह से क्या मिला है उनको एक संस्कृतिक नय देने का प्रयास जो है हमारे सविधान में दियक्किया गया है जो संस्कृति है वो उसको अपना कर रखे और जो बहु संख्यक व्यक्ति हैं वो कहीं उनकी संस्कृति को नुकसान ना पहुचाए इसके लिए यह अधिकार जो है वो दिया गया है कि संस्कृति जो है वो नस्टे ना हो next देखिए सामाजिक न्याय को प्रोच साहन अब दिया गया है कि जो सामाजिक न्याय है उसको कैसे प्रोच साहित किया गया है तो सविधान को लागू करने के लिए राचय और किंद्र सरकारे जन जातिय आबादी वाले या भारी अनुसुची जाती आबादी इलाकों में विशेश प्रकार की योजनाई जो हैं वो लागू करती हैं तो इसमें यानि सामजिक नयाई में राच्या और किंद्रिय सरकारों का भी हाथ है तो राजय और केंद्रिय सरकारे जहाँ पर भारी अनुसुची जाती हैं यानि बहुत जादा जनसिंख्या है जहाँ पर तो वहाँ पर अलग-अलग तरह कि उन्हीं के अनुसार योजना इलागू की जाती हैं उधारन के लिए कई स्थानों पर अनुसुची जातीयों और आदिवाशियों को सरकार की ओर से मुफ्त या रियायती दरोपर छात्रावास की सुविदा उपलब्द कराई गई है ताकि वे सिक्षा सम्बंदी सुविदाएं हासिल कर सकें जो मुम्किन है तिक है कि उनके अप ठोस कदम उठाए जा सकें यानि जो वेवस्था है उसमें जो अलप संख्यक लोग हैं उनके साथ जो ऐसामानता हो रही है उसको भी खतम किया जा सकें इसके लिए भी सरकार ठोस कदम उठाती है आरक्षन की वेवस्था इसी तरह का एक महत्यपून कानु नोर नीती है तो आरक्षन का जो ये प्रावधान है, सभी बच्चे से बहुत अच्छे से फैमिलियर है, कि आरक्षन क्यों किया गया है, आरक्षन इसलिए किया गया है कि जो अलप संख्यक लोग है, जिनका विकास नहीं हुआ, ठीक है, उनका विकास हो, ताकि जो सिक्षिन संस्थान है, सरकारी नोकरियां है, उनके अंदर भी अनुसुची जातियां जो है, उनको जगए मिल सके या दिवासी है, इसी को हम क्या कहते हैं, बच्चो इसी को हम आरक्षन कहते हैं, नेक्स देखिए, अब आपको यहाँ पर तीन कोशन दे गई है, पह हम यहीं से करेंगे, आपकी वक्षीट में बहुत अच्छे से दिया गया है, तो देखिए हमने सारी आंसर साइलाइट कर दिये हैं, यहां से अप लिख सकते हैं, उन्होंने इन अधिकारों का पुछा गया है, मौलिक अधिकारों का किस तरह से इस्तेमाल किया है, पहला यहां तक आपका पहले कोशिन का अंसर हो जाएगा, तीक है, यहां से लिकरों यहां तक आप इसको बिटा लिख दीजे, नेक्स देखिए, हम करेंगे कोशिन नंबर टू, वीडियो पॉस करके आप इसको अच्छे से लिख लिजे, कोशिन नंबर टू क्या दिया गया है, राज्य सरकारे और किंदर सरकारे सामजिक न्याय को किस प्रकार प्रोच साहित करती हैं, तो राज्य सरकारे और किंदर सरकारे कैसे प्रोच साहित करती हैं सामजिक न्याय को, हमने पड़ा कि राज्य और किंदर सरकारे जन जाती आबादी वाले भारी अनुसुचित जाती आबादी इलाकों में विशेश प्रकार की योजनाय लागू करती हैं उधारन के साथ जो है दिया गया है कि किस तरह से छात्रावास क्या होते हैं न होस्टल तो उनको जो है कम दरों पर छात्रावास की सुविधा उपलब्द कराई गई है तो यहां से आपका question number 2 का आंसर हो चाएगा तो यहां से लिकर और यहां तक आप इसको लिख देंगे clear? next देखिए question number 3 दिया गया है संक्षिप्ट टिप्पनी लिखे भारतिय सविधान का अनुछेद 15 और भारतिय सविधान का अनुछेद 17 तो भारतिय सविधान का अनुछेद 15 और 17 हमने विरकुल अलग से पड़ा है तो यहां से देखिए यह दिया गया है तो आप लिख देंगे पहले number 1 लिखे सविधान का अनुछेद 17 के अनुछेद 17 के अनुछार तो आप तो पहले तो आप यहां पे यह वाला point डाल दीजिए भारतिय सविधान का अनुछेद 15 उसके बाद आप इसका अंसर लिखेंगे A का तो भारतिय जो है सविधान के अनुछेद 15 में कहा गया है तो यह आपका A का अंसर हो जाएगा कि भारत के किसी भी नागरिक के साथ धरम नसल चाती लिंग जनमस्थान के आधार पर भेदवाव नहीं किया जाएगा समानता के अधिकार का हाननन होने पर अन चेद 17 के बारे में लिख देना है दो लाइने ठीक है तो यह आपका B का आंसर हो जाएगा क्लियर है स्टूडेंट्स तो यह थी बच्चों आपके आज की बिटा SST की वक्षीट I hope सभी स्टूडेंट्स को यह क्लियर है कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो वीडियो झालो